हेई फ्रेंज विल्कम विल्कम बाग टू एजुकेशनल चैनल बाई रिताशू कैसे हैं आप सब आशा है फ्रेंज आप सभी स्वस्त होंगे आज हम पढ़ने वाले हैं बहुत ही इंपोर्टेंट और शोट वाक्य और हमारा टाइटल है पक्षी जैसे कि आप देख रहे हैं बहुत ही सुंदर सुंदर पक्षी यहां पर पिक्चर्स में बने हैं तो आज हम पढ़ने वाले हैं पक्षियों के बारे में छोटे छोटे महत्वपून आठ वाक्या So without much further ado friends, let's get started पक्षी घर, शहर, गाउं, जंगल, आदी प्रत्येक स्थान पर पाए जाते हैं पक्षी, घर, शहर, गाउं, जंगल, आदी प्रत्येक स्थान पर पाए जाते हैं कुछ पक्षी हमारे आसपास रहते हैं जैसे गुरया, मुर्गी, कबूतर, कववा, आदी कुछ पक्षी हमारे आसपास रहते हैं जैसे गोरईया, मुर्गी, कबूतर, कव्वा, आदी कुछ पक्षी गाउं में मिलते हैं जैसे चील, मोर, उल्लू, तोता, आदी कुछ पक्षी गाउं में मिलते हैं जैसे चील, मोर, उल्लू, तोता, आदी पक्षियों के दो पंक, दो आँखे, दो पैर, एक चोंच और एक पूँच होती है पक्षियों के दो पंक, दो आँखे, दो पैर, एक चोंच और एक पूँच होती है पक्षी पेडों पर रहते हैं और अपने पंकों की सहाईता से उड़ सकते हैं तोते का रंग हरा, कववे का रंग काला और कबूतर का रंग सलेटी होता है मुर्गे के सिर की कलगी और मोर के पंक बहुत सुन्दर होते हैं बहुत से लोग कुछ पक्षियों को घरों में पालते हैं क्या आपने भी कोई पक्षी घर में पाला है अगर हाँ, तो कॉमेंट बॉक्स में उसका नाम जरूर लिखे बहुत से लोग कुछ पक्षियों को घरों में पालते हैं तेंक यू सो मच पर वाचिग फ्रेंज, इस लाइक दो फोगेट तो थाम्स अप अगर आप मेरे चैनल पर फर्स टाइम आए हैं तो प्लीज दू सब्सक्राइब पास पास रहते हैं जैसे गोरिया, मुर्गी, कबूतर, कववा, आदी कुछ पक्षी गाओं में मिलते हैं जैसे चील, मोर, उल्लू, तोता, आदी पक्षियों के दो पंक, दो आँखे, दो पैर, एक चोंच और एक पूँठ होती है पक्षी पेडों पर हैते हैं और अपने पंकों की सहायता से उड़ सकते हैं तोते का रंग हरा, कववे का रंग काला और कबूतर का रंग सलेटी होता है मुर्गे के सिर्की कलगी और मोर के पंक बहुत सुन्दर होते हैं बहुत से लोग कुछ पक्षियों को घरों में पालते हैं